नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे, ये नोटिस देखा होगा आपने, तो इस पे वीडियो बनाने के कमेंट थे कि सर इसको समझाओ क्या है ये। तो मैं आपको बता दूँ, ग्रुप छप्पन और सत्तावन का एग्ज़ाम होने से पहले आपको एक बात सुनने को मिली थी कि जो सिंगल बेंच थी उसने छप्पन और सत्तावन की जो लिस्ट जारी हुई थी वो पूरा का पूरा रिजल्ट क्वैश कर दिया था, यानी पूरा रिजल्ट रद्द कर दिया था। एचएसएससी ने सिर्फ टेम्परेरी परमिशन ली थी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने की। तो अब जो चार तारीख को हियरिंग थी उसमें क्या डिसीजन आया है, कोर्ट ने साफ साफ एचएसएससी को एक बात बोली है कि आप नेक्स्ट डेट पे, यानी जो नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है वो शायद नौ जनवरी है, उसको क्या करेंगे, रिवाइज रिजल्ट पेश करेंगे। यानी एचएसएससी ने काफ़ी गलती की थी जब पीछे रिजल्ट जारी किया था, काफ़ी बच्चों ने सोशियो इकोनॉमिक के नंबर क्लेम किए थे, उनको नंबर नहीं मिले थे, या फिर जिन्होंने विदड्रॉ कर लिए थे लेकिन उनके नंबर हटाए बिना ही रिजल्ट दे दिया था। तो इस प्रकार की काफ़ी गलती थी। तो एचएसएससी को साफ साफ बोला कि नेक्स्ट डेट पे रिवाइज रिजल्ट पेश करेंगे, यानी जो पच्चीस सात के बाद जो भी रिजल्ट आया वो सब सेट असाइड कर दिया था, यानी कैंसिल कर दिया था सिंगल बेंच के द्वारा, ठीक है। ग्रुप छप्पन और सत्तावन की बात थी। और सेकंड बात क्या है इसमें, इसमें लगभग चौंसठ सौ उन्नीस पोस्ट है और चार गुना की पॉलिसी के हिसाब से इसमें लगभग आप चार गुना करके देखेंगे लगभग पच्चीस हज़ार के करीब बढ़ेंगे, ठीक है। यानी पच्चीस हज़ार बच्चे बुलाने थे, लेकिन एचएसएससी ने क्या किया, सैंतीस हज़ार छः सौ सत्तावन बच्चों का पेपर ले लिया। तो कोर्ट ये जानना चाहती है कि आपने ये सैंतीस हज़ार छः सौ सत्तावन बच्चे बुलाए हैं, ये किस किस रूल के हिसाब से बुलाए हैं। तो एचएसएससी को ये चीज़ क्लियर करने को बोला है, यानी यानी वो क्लैरिफाई करे इस चीज़ को। जो नेक्स्ट डेट है नौ जनवरी को, उसको ये चीज़ें क्लैरिफाई करनी है। यानी इससे क्या पता चलता है कि जल्द ही इसका रिवाइज रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। तो ये दो बातें थी, इससे क्या होगा, एक तो HSSC revise result पेश करेगी और एक जो भी फार्मूला इन्होंने लगाया है, ये सैंतीस हज़ार छः सौ सत्तावन बच्चे बुलाए हैं, तो ये किस पॉलिसी के तहत बुलाए हैं, कौन सा फार्मूला लगाया इन्होंने, तो ये चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएगी अपने आप, ठीक है। तो इस इस नोटिस से यही बात निकल के सामने आ रही है। और सेकंड आपको बता दूं, चौदह जनवरी को ग्यारह ग्रुप ग्रुपों के एग्ज़ाम है, तो वो नोटिस भी आपको दिखा देता हूँ मैं।
ग्यारह ग्रुप है जिनके एग्ज़ाम चौ चौदह जनवरी को है, ठीक है। काफ़ी बच्चों के ग्रुप चौदह को लेकर कमेंट थे। ग्रुप चौदह में देखो, हमने चैनल पे एक पोल कंडक्ट करवाया था, उसमें ही यानी लगभग सोलह पोस्ट है उसमें ग्रुप चौदह में, उसके हिसाब से चौंसठ बच्चे बनते हैं। लेकिन जो हमारे चैनल पे सर्वे हुआ था उसमें ही लगभग अस्सी बयासी बच्चे बना रहे थे। यानी पूरे हरियाणा की बात करेंगे तो काफ़ी बच्चे हैं ग्रुप चौदह में। तो वो ये बात अफवाह ही थी कि उसमें चार गुना से कम बच्चे हैं। यानी ग्रुप चौदह का देखो इसमें कहीं भी नाम नहीं आया, यानी ग्रुप चौदह का एग्ज़ाम बाद में होगा। आगे देखो ग्रुप नंबर ग्यारह, बारह, तेरह, उन्नीस, अट्ठाईस, पैंतीस, छियालीस, इक्यावन, बावन, चौबीस, पचपन, इन सभी ग्रुपों का एग्ज़ाम चौदह जनवरी को होगा, क्योंकि इसमें थोड़े थोड़े बच्चे हैं, ये सिर्फ एक दो डिस्ट्रिक्ट में कवर हो जाएंगे और इनके एडमिट कार्ड दस तारीख के बाद मिल जाएंगे आपको। और ख़ास बात क्या, अगर आपका जैसे ही एच एस एस सी इसकी लिस्ट डाल देगी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की, अगर आपका नाम उसमें नहीं आता तो आपको बारह तारीख से पहले पहले H S S C office visit करना पड़ेगा अगर आप एग्ज़ाम देना चाहते हो तो, ठीक है। तो इसमें इतना ही था, कोई वो नहीं है। एडमिट कार्ड आपके दस तारीख के बाद आएंगे, चौदह जनवरी को आपका एग्ज़ाम है। तो आप सभी कैंडिडेट को all the best, have a nice day.